महानगर में परिवहन की सुविधा प्रदान करने वाली बेस्ट ने 22 फरवरी को आग लगने की तीसरी घटना के बाद 400 से अधिक बसों को सड़कों से हटा दिया है। बेस्ट के इस बेस्ट प्रबंधन से रास्तों पर बस की कमी से आम लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। जी हां, खासकर इन दिनों बोर्ड की परीक्षाएं शुरू है। ऐसे में बसों की कमी की वजह से बारहवीं की बोर्ड के परीक्षार्थियों को परीक्षा केंद्र तक पहुंचने में दिक्कत हो रही है। कई बच्चे परीक्षा में विलंब से पहुंच रहे हैं, कई बसों की फेरी कम है तो कहीं घंटों देरी से बसें चल रही है। कुछ ठिकानों पर भारी भीड़ के चलते बसें रुक नहीं रही, ऐसी तमाम शिकायतें लगातार मिल रही है। बता दें कि रास्तों से हटाए गए 400 टाटा बसों की जांच उक्त कंपनी के इंजीनियर द्वारा की जा रही है, लेकिन इन बसों की कमी से उपजी समस्या के चलते मुंबईकरों की हालत खराब हो रही है। इस दौरान बोर्ड की परीक्षाएं दे रहे विद्यार्थी को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। बसों के लिए घंटों इंतजार करना पड़ रहा है। वहीं कई बार बसों में इतनी भीड़ होती है कि उसमें घुसना छात्रों के लिए मुश्किल होता है। साथ ही कई बार टैक्सी और ऑटो वाले परीक्षा सेंटर तक जाने से साफ मना कर देते हैं। ऐसे में अक्सर बच्चों के माता-पिता के साथ यह बहस की वजह बन रहा है। इस बारे में एक विद्यार्थी ने बताया कि शुरुआती परीक्षा के दिन बस समय से मिल जाया करती थी, लेकिन कुछ दिनों से बस के लिए काफी लंबा इंतजार करना पड़ रहा है। अगर बसें आती भी है तो वह पहले से ही भरी होती है। ऐसे में हमें चढ़ने का मौका नहीं मिलता। दरअसल बसों में बड़ी आग की घटनाओं की वजह से मातृश्री लिमिटेड द्वारा संचालित टाटा सीएनजी की सभी 400 बसों को सड़कों से हटाने का फैसला किया गया। ये बसें तब तक रास्तों पर वापस नहीं आएगी जब तक कि ऑपरेटर बसों में आग लगने की वजह की पूरी तरह जांच नहीं कर लेते। Bureau report, metro Mumbai.